और ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का। खबरों में आगे बढ़ते हुए बात करेंगे जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव से जुड़ी खबरों की। दरअसल आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर विधानसभा चुनाव के तीसरे और अंतिम चरण के तहत 40 विधानसभा सीटों पर वोटिंग होनी है, जिसमें से 26 सीटें Jammu और 14 सीटें कश्मीर रीजन की है। लेकिन असली लड़ाई Jammu के हिंदू बेल्ट की सीटों पर मानी जा रही है। आपको बता दें कि Jammu में मौजूद हमारे सहयोगी अमरेंद्र गुप्ता ने लोकतांत्रिक व्यवस्था को सशक्त करने में अपने दायित्वों का निर्वहन कर रहे कुछ युवा मतदाताओं से खास बातचीत की है। आइए आपको दिखाते हैं ये खास बातचीत।
जमहूरियत के जश्न में पूरा जम्मू कश्मीर उत्साह के साथ भाग ले रहा है और हमारे साथ कुछ युवा हैं, हम सीधे उनसे बात करते हैं और समझते हैं कि वो किन मुद्दों के साथ इस बार मतदान करने जा रहे हैं।
जे एंड के की जो ट्रांसपोर्टेशन सर्विसेज है वो और ज़्यादा अच्छी हो जानी चाहिए ताकि सेफ्टी हो, रात में निकले, दिन में निकले, कनेक्टिविटी बढ़ जाए, हर स्टेट से कनेक्टिविटी इन्हांस हो जाए।
जो आने वाली सरकार है वो जम्मू कश्मीर के युवाओं को और ज़्यादा ताकतवर बनाए, ना कि सिर्फ वो अलग अलग क्षेत्रों में बट पॉलिटिक्स में भी वो उनका रोल बढ़ाए साथ में।
370 हटने के बाद जो कश, जम्मू कश्मीर की परिस्थितियाँ हैं उनमें काफ़ी बदलाव आया है और पूरे Jammu में रोज़गार बढ़ना चाहिए, स्वास्थ्य की गुणवत्ता में सुधार होना चाहिए।
Jammu एक ऐसी जगह है जहाँ पे टेररिज्म पहले बहुत ज़्यादा रहा है, लेकिन अब 370 हटने के बाद वो चीज़ें कम हो गई हैं, थोड़ी थोड़ा डर महिलाओं के अंदर से गया है। सरकार की कुछ योजनाओं से वो डर पूरी तरह से जा सकता है, सरकार इस पे काम कर सकती है। इन्हीं कुछ मुद्दों के साथ में मैं इस बार वोट करने जाऊंगी।
सरकार युवा ये चुनने जा रहे हैं तो वो सारे मुद्दे, चाहे महिला सशक्तिकरण हो, चाहे रोजगार हो, चाहे डेवलपमेंट हो, चाहे नए Jammu की बात हो, और धारा 370 बदल के हटने के बाद जो नया जम्मू कश्मीर बना है वो और तेजी से विकास के रास्ते पर जाए, इसी तरह के कुल लगभग सभी मुद्दे हैं इन युवाओं के और इनको पता है कि वो इन मुद्दों पर ही अपनी सरकार चुनना चाहते हैं। Jammu से कैमरामैन संदीप के साथ अमरेंद्र गुप्ता, DD News, Jammu.
और इसी पर ताज़ा अपडेट ले लेते हैं हमारे साथ में हमारे संवाददाता कुपवाड़ा से रमा त्यागी। इस वक्त।